नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेश पुरी। बीपीएससी के द्वारा पाँच कैंडिडेट्स को दंडित किया गया है और ये कैंडिडेट TRE-1 के हैं, यानी कि जो भर्ती शिक्षकों के लिए आ, पहले चरण में ली गई थी उस दौरान की अभ्यर्थी हैं। और आपको हम बता दें कि इनमें से 171 जो कैंडिडेट हैं उनको एक साल के लिए आयोग के यानी कि बीपीएससी के किसी भी परीक्षा में शामिल होने पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो वही 413 कैंडिडेट को तीन सालों के लिए आयोग के किसी भी परीक्षा में शामिल होने से प्रतिबंधित किया गया है। कारण आपको बता दें, कारण यह है कि TRE-1 result आने के बाद बहुत सारे छात्रों के द्वारा जो है तरह-तरह के आरोप लगाए गए परीक्षा फल से संबंधित। आयोग के द्वारा एक जो है वो शिकायत कोष का गठन किया गया और उसमें कहा गया कि आपको जितनी भी शिकायतें हैं शपथ पत्र के साथ आप इसमें दर्ज कराएं। आपको बता दें कि 1700 से अधिक, यहाँ बताएं कि 1756 अभ्यर्थियों के द्वारा जो है शिकायत दर्ज कराया गया, जिनमें 741 कैंडिडेट के द्वारा बिना शपथ पत्र के ही शिकायत दर्ज कराया गया। इसके बाद आयोग के द्वारा जो है इन कैंडिडेट से स्पष्टीकरण मांगा गया और स्पष्टीकरण जो मांगा गया है उसमें जो 171 कैंडिडेट हैं उन पर जो है एक साल पर के लिए प्रतिबंधित किया गया है, debarred किया गया है। उनके द्वारा ये कहा गया, जो दिया गया है आयोग के पत्र में, कि 171 अभ्यर्थियों के द्वारा अपना स्पष्टीकरण आयोग को समर्पित आ, किया गया और बता दें आपको जिसमें वस्तुतः उल्लेख किया गया कि मुझसे अनजाने में गलती हो गई, परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने के कारण अत्यधिक दबाव, घबराहट में शपथ पत्र नहीं दे सका, भूलवश शपथ पत्र अपलोड नहीं कर सका। ये सब जो है अपने कारण बताएगा स्पष्टीकरण में। तो बता दें कि वैसे सभी अभ्यर्थी जिनके द्वारा शपथ पत्र के साथ आपत्ति दिया गया, उनकी आपत्ति के आलोक में जांच की गई। जांचोपरांत पाया गया कि अभ्यर्थियों द्वारा विज्ञापन में दिए गए निर्देशों जैसे कि सामान्य प्रशासन विभाग के अधिसूचित अधिसूचना संख्या तेईस चौहत्तर दिनांक 16 जुलाई 2007 एवं पत्रांक संख्या सड़सठ जीरो छः दिनांक 1 अक्टूबर 2008 में, जिसमें प्रतियोगी परीक्षाओं में उत्तीर्ण होने हेतु आरक्षित कोटिवार अर्हतांक लाना अनिवार्य है, का अवलोकन नहीं किया गया और गलत ढंग से आयोग पर दोषारोपण किया गया, जो किसी प्रतियोगी परीक्षा के लिए सही नहीं है। वैसे 741 अभ्यर्थियों में से आप, जिसमें कोष्ठ में दिया गया है कि पूर्व में समर्पित किए गए शपथ पत्र एवं प्रतिरूप अनुक्रमांक को छोड़कर 171 अभ्यर्थियों के द्वारा अपनी गलती को मानते हुए स्पष्टीकरण से मुक्त करने का अनुरोध किया गया है, जिनका रोल नंबर दिया गया है। और इसमें यह कहा गया है कि उपरोक्त सभी अभ्यर्थियों के स्पष्टीकरण को समुचित नहीं मानते हुए इनके विरुद्ध आयोग के संबंध में भ्रामक सूचना फैलाना, आयोग की को छवि को धूमिल करने, अपने कमी को छुपाने और आयोग के बहुमूल्य समय को बर्बाद करने की चेष्टा की गई।
अतएव उपरोक्त दर्ज क्रमांक के सभी अभ्यर्थियों को बिहार लोक सेवा आयोग पटना से आयोजित होने वाली सभी परीक्षाओं के लिए अगले एक वर्ष यानी कि 31 बारह 2024 तक प्रतिबंधित किया जाता है। और ऐसा ही कुछ जो है नोटिफिकेशन 413 कैंडिडेट के लिए भी जारी किया गया है, जिनको बता दें आपको हम तीन वर्षों के लिए डिबार किया गया है। और इसमें कहा गया है कि इनसे कि आयोग इनके द्वारा जो है स्पष्टीकरण नहीं दिया गया। 413 कैंडिडेट वैसे हैं जिनके द्वारा स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है, इनके भी क्रमांक जो हैं वो दिए गए हैं। और इसमें कहा गया है कि ऐसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा आयोग के कृत्यों पर कहने का मतलब है कि परीक्षा का आयोजन और परीक्षा फल प्रकाशन गलत ढंग से तथ्यहीन भ्रामक आरोप लगाए गए तथा आयोग द्वारा उनकी समस्या रखने हेतु समुचित अवधि देने के बाद भी बिना शपथ पत्र के आपत्ति दर्ज कराई गई है। इस संदर्भ में उनसे उनके बचाव में स्पष्टीकरण होने के बाद भी अपना स्पष्टीकरण समर्पित नहीं किया गया, जिससे स्वतः स्पष्ट हो रहा है कि, कि उक्त सभी अभ्यर्थियों के द्वारा अपनी असफलता को छुपाने और आयोग की छवि को धूमिल करने की चेष्टा की गई है, जो किसी प्रतियोगी परीक्षार्थी के आचरण के प्रतिकूल है। अतः उपरोक्त दर्ज क्रमांक के सभी अभ्यर्थियों को बिहार लोक सेवा आयोग पटना से आयोजित होने वाली सभी परीक्षाओं के लिए अगले तीन वर्षों जैसे कि 31 दिसंबर 2026 तक डिबार किया जाता है। तो बहुत बड़ा कदम आयोग के द्वारा उठाया गया है। पाँच सौ चौरासी कैंडिडेट्स पर यह कार्रवाई की गई है जो कि TRE-1 से संबंधित है, जिन्होंने शिकायत कोषांग जो बना हुआ था उसमें उन्होंने अपनी शिकायतें तो दर्ज कराई, लेकिन उसके लिए एक प्रोविजन था कि आपको शपथ पत्र देना था। 700 से अधिक कैंडिडेट थे जिन्होंने शपथ पत्र नहीं दिया जाता था, जिससे आयोग के द्वारा स्पष्टीकरण मांगा गया और स्पष्टीकरण के साथ साथ उनके, उनका जो, आ, जो शिकायत था उस पर भी विचार किया गया। आ, शिकायत में यह पाया गया कि उन्होंने जो सरकार के प्रोविजन है आरक्षण को लेकर उसको उन्होंने ठीक से देखा नहीं। इसके साथ साथ उनके द्वारा तथ्यहीन तथा आयोग को की छवि को धूमिल करने वाला कार्य किया गया, कृत्य किया गया और एक सौ इकहत्तर कैंडिडेट के द्वारा जो है स्पष्टीकरण दिया गया, लेकिन 413 के द्वारा स्पष्टीकरण नहीं दिया गया। ऐसे में आयोग ने कड़ा फैसला लिया। एक सौ इकहत्तर कैंडिडेट के स्पष्टीकरण को समुचित नहीं मानने, मानते हुए एक साल के लिए डिबार किया और जो 413 स्पष्टीकरण नहीं दिए थे उनको तीन साल के लिए आयोग के किसी भी परीक्षा में शामिल होने से वंचित कर दिया गया है। तो आयोग का ये सख्त रूप आ, बता दें आपको, आ, समय बर्बाद करने, छवि धूमिल करने, इन सभी के आरोप में उठाया गया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।